Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. Round two का जो रिजल्ट आया बेटा AYUSH का, उसकी category wise cut off अगर मैं आपको बताऊं कि किस कोर्स में किस कैटेगरी में कौन सा कोटा मिला है, तो सेंट्रल इंस्टीट्यूशंस का जो अलॉटेड कोटा था BAMS के अंदर अगर ओपन कैटेगरी की बात की जाती है तो उसमें जो लास्ट एडमिशन हमारे को मिला है वो 45,000 रैंक पर BAMS मिल गया है सेंट्रल इंस्टीट्यूट से। अगर BAMS में ही सेंट्रल इंस्टीट्यूट में OBC category देखते हैं तो OBC category के अंदर 47,825, EWS के अंदर 49,583, SC category के अंदर 155442, ST category के अंदर 149814, ओपन PWD में 4216 एंड OBC PWD में 878259 तक एडमिशन्स जो है वो आराम से मिल गए हैं। और ओपन PWD में 842146 तक, ST category में 149814, ये मैंने आपको बता ही दिया है। अब इसी के साथ अगर हम सेम सीक्वेंस रखते हुए BAMS में ही हम इंस्टीट्यूशन वाइज चेंज कर दें तो दिल्ली कोटा की अगर हम बात करते हैं तो ST category में दिल्ली कोटा में कोई सीट एलोकेट नहीं करी गई है। दिल्ली कोटा में ही BAMS में अगर हम कोटा दिल्ली रखते हैं, ST category के बाद ओपन कैटेगरी में आ जाते हैं तो 31142 पर मिला है तिब्बिया कॉलेज। OBC category में 31899 पर मिला है। EWS category में कोई सीट अलोकेट नहीं हुई। SC category में 115596 पर एक ही कॉलेज है तिब्बिया दिल्ली कोटा में। ST category में कोई सीट नहीं। ओपन PWD में 182196 पर और OBC PWD में भी कोई सीट अलोकेट दिल्ली कोटा में नहीं हुई है। दिल्ली कोटा के बाद all India quota government की अगर हम बात करते हैं और स्टार्टिंग से ही देख लेते हैं तो ओपन कैटेगरी में all India quota government के अंदर अगर आप देखोगे तो ये आपको एडमिशन मिलेगा 53,805 रैंक तक ये एडमिशन आपको मिला है। ओपन के बाद OBC category में अगर हम बात करते हैं तो OBC category में जो एडमिशन है वो 54944 रैंक पर है। EWS category की अगर हम बात करते हैं तो ये 55810 पर है। SC category की अगर हम बात करते हैं तो ये One double six zero double four पर है। एस टी कैटेगरी की अगर बात करते हैं all India quota government की तो one eight one nine four six rank है। ओपन पी डब्ल्यू डी में nine zero six nine four six rank है और O B C P W D में लास्ट सीट जो गई है वो nine zero six nine four six पर ही गई है। तो ये आपको एकदम अच्छा ओपन पी डब्ल्यू डी में eight three zero three two three पर था, वही बात हो गई। अब इसके बाद अगर हम अगले कॉलेज की बात करें all India quota government के बाद all India quota government aided, तो all India quota government aided में अगर ओपन कैटेगरी की बात करते हैं तो ये सीट आपको मिली है five seven nine zero four rank पर। ओबीसी कैटेगरी में all India quota government aided में सीट मिली है six zero seven five nine पर। ईडब्ल्यूएस में सीट मिली है six one three six three पर। एससी कैटेगरी में सीट मिली है one seven two five six four rank पर। एसटी में इस कैटेगरी में one eight nine five seven two, one lakh eighty nine thousand. S T category में one eight nine five seven two. Open P W D में एक ही सीट है four four seven eight four eight and O B C P W D में कोई सीट अलोकेट नहीं हुई है। All India quota government aided के बाद लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी की अगर बात करते हैं तो बीएमएस में ओपन कैटेगरी में एक ही कॉलेज में five one four zero seven, OBC की कोई सीट नहीं, ईडब्ल्यूएस या किसी और कैटेगरी की यहाँ पे कोई और सीट नहीं होगी। लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी के बाद मुस्लिम माइनॉरिटी कोटा में ओपन कैटेगरी में बेंगलुरु के कॉलेज में सीट मिली है और जहाँ पर कि लास्ट एडमिशन two six zero eight four six पर हुआ है। उसके अलावा कोई और कैटेगरी आपको यहाँ पर नहीं मिलेगी। मुस्लिम माइनॉरिटी कोटा के बाद मैनेजमेंट या पेड सीट्स की अगर हम बात करते हैं तो मैनेजमेंट या पेड सीट्स में जो कट ऑफ गई है वो आपको यहाँ पर दिखेगा कि ऑलमोस्ट किसी भी बच्चे को एडमिशन मिल ही जाता है। तो ये छः सात लाख तक आराम से एडमिशन हुआ है, six lakh ninety three thousand तक। ओपन के अलावा इसमें और किसी कैटेगरी में कोई और सीट नहीं होगी। जैन माइनॉरिटी कोटा की अगर बात करते हैं हम लोग तो जैन माइनॉरिटी कोटा में ओपन कैटेगरी में one zero one nine six two पर सीट अलॉट हुई है और सेल्फ फाइनेंस कॉलेजेस में तो कोई भी सीट अलोकेट नहीं है इस कोटा के अंतर्गत। दिल्ली कोटा में आप देखोगे तो अलॉटेड कैटेगरी, अच्छा दिल्ली कोटा नहीं, सेल्फ फाइनेंस कोटा में अगर हम देखेंगे तो कोई सीट अलोकेट नहीं हुई है। ठीक है, तो ये आपको मैंने बीएमएस के बारे में बता दिया सब कोटास का। अब हम बीएमएस के बाद बीयूएमएस की बात कर लेते हैं। तो बीयूएमएस में अगर हम देखेंगे तो वही स्टार्टिंग से सेंट्रल इंस्टीट्यूशंस से शुरू करते हैं। सेंट्रल इंस्टीट्यूशंस में ओपन कैटेगरी में बीयूएमएस में जो एडमिशन मिला है four three five zero three पर मिला है।
ओबीसी category में four five two two zero, EWS category में three three two nine five, SC category में one four four zero one six, ST category में two zero six seven four six, open PWD या ओबीसी पीडब्ल्यूडी में एडमिशन की ज़रूरत इसमें नहीं पड़ती क्योंकि जनरली एडमिशन मिल जाता है। सेंट्रल इंस्टीट्यूशंस के बाद दिल्ली कोटा में अगर हम बात करते हैं तो ओपन में दिल्ली कोटा के अंदर भी one lakh seventeen thousand two thirty two तक एडमिशन मिल गया। ओबीसी में one six zero seven six three, EWS में two eight six nine three three, SC category में two seven seven eight six one and ST category में कोई सीट नहीं है या पीडब्ल्यूडी वगैरह में कोई सीट अलोकेट नहीं करनी पड़ी। दिल्ली कोटा के बाद all India quota government aided की बात अगर हम बीयूएमएस में करेंगे तो यहाँ पर आपको एडमिशन one lakh twenty two thousand तक मिला। ओबीसी category में अगर बात करेंगे all India quota government में one one three zero six four, EWS category में one three five seven two one, SC category में two seven two one three two, ST category में three two nine one four zero, open PWD या उसमें कोई एडमिशन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ी। All India quota government aided की अगर बात करेंगे तो यहाँ पर ओपन category में कोई एडमिशन नहीं था, यानी कि इसकी कोई सीट किसी category में इस कोटा में नहीं है। उसके बाद लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी में भी ऑब्वियसली बीयूएमएस की कोई सीट नहीं है, जैन माइनॉरिटी में भी कोई सीट नहीं है। अब मुस्लिम माइनॉरिटी कोटा की अगर बात करते हैं तो वहाँ पर आपको दिखेगा कि इसमें एडमिशन जो है वो two lakh seven thousand nine eighty two तक हुआ है और मुस्लिम माइनॉरिटी में ओपन के अलावा कोई और category जनरली नहीं मिलती। मुस्लिम माइनॉरिटी कोटा के बाद मैनेजमेंट या पेड सीट्स की बात कर लें तो यहाँ पर ओपन category में बीयूएमएस के लिए टू लाख फिफ्टीन थाउजेंड तक एडमिशन मिला है। उसके बाद अगर हम अगले कोटा की बात करते हैं मैनेजमेंट या पेड सीट्स के बाद, तो जैन माइनॉरिटी है उसमें कुछ नहीं मिलेगा और सेल्फ फाइनेंस में कुछ नहीं है। इसके बाद हम फिर से कोर्स चेंज कर लेते हैं, बीएचएमएस पे चले जाते हैं। तो बीएचएमएस के अंदर जो एडमिशन है वो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में अगर हम देख रहे हैं तो ये हमें मिला है eight eight one six six पर, जिसमें कि हमें ये वाला कॉलेज लोकेट हुआ है। ऐसे ही कोलकाता के कॉलेज लोकेट हुए हैं। सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के बाद दिल्ली कोटा में अगर हम देखते हैं इसको तो Nehru homeopathic college seventy four thousand rank तक अलोकेट हुआ है। All India quota government aided में अगर हम बीएचएमएस को देखते हैं तो ये हमें मिला है one lakh four thousand six hundred seventeen तक। All India quota government के बाद गवर्नमेंट एडेड में अगर हम देखेंगे तो one zero seven five five three, linguistic minority में कोई सीट नहीं होगी। मुस्लिम माइनॉरिटी कोटा में अगर हम देखेंगे तो इसमें हमें सीट मिलेगी बीएचएमएस की six seven five six five zero पर। लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी के बाद अगर हम मुस्लिम माइनॉरिटी के बाद अगर हम मैनेजमेंट या पेड सीट्स देखते हैं तो उसमें भी हमें आराम से ओपन कैटेगरी में सीट मिल गई थी at around rank of seven to eight lakh यानी नाइन लाख तक, यानी हर बच्चे को ऑलमोस्ट सीट मिल गई। सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में शायद category wise नहीं चेक करा हमने, तो ओबीसी में अगर हम इसमें देखते हैं तो ओबीसी में वन लाख थ्री थाउजेंड था। ईडब्ल्यूएस में सेंट्रल यूनिवर्सिटी बीएचएमएस जो है वो one lakh one thousand nine hundred eighteen था। एससी कैटेगरी में वन लाख नाइन्टी फोर थाउजेंड था। एसटी कैटेगरी में जो रैंक थी वो two six three eight four two थी और पीडब्ल्यूडी वगैरह में एडमिशन की ज़रूरत इस कोटा में जनरली नहीं पड़ती। दिल्ली कोटा में अगर हम कैटेगरी की बात करें, ओपन तो हम डिस्कस कर चुके हैं, ओबीसी में one zero five three three five, EWS में seven nine zero nine seven, SC category में one six six two one one, ST category में कोई सीट नहीं और पीडब्ल्यूडी वगैरह में भी कोई सीट अलोकेट नहीं करी गई। All India quota गवर्नमेंट की अगर बात करते हैं हम तो ओबीसी कैटेगरी में जो सीट अलोकेट हुई वो हुई थी one two one double zero nine. EWS में जो सीट अलोकेट हुई वो हुई one three four two one nine. SC category में जो सीट अलोकेट हुई वो हुई थी two one five nine one four. ST category में जो सीट अलोकेट हुई वो हुई थी two nine one four eight one, ठीक है। उसके बाद अगर हम All India quota गवर्नमेंट के बाद all India quota government aided की बात करते हैं तो ओपन कैटेगरी की तो हम बता चुके हैं। ओबीसी कैटेगरी में one one six four hundred, EWS category में one two six zero eight six, SC category में two two one eight zero one, ST category में two six five eight nine eight और ये वाली सीटें हमें इस तरीके से यहाँ पर लोकेट हुई हैं। इसके बाद बाकी कॉलेजेस में तो कैटेगरी का कोई इतना प्रॉब्लम था ही नहीं। Now let's focus to the last course BSMS। BSMS में अगर हम बात करते हैं और ओपन कैटेगरी से ही शुरू कर लेते हैं तो all India quota central university या किसी में भी कोई ज़्यादा इसमें एडमिशन होते नहीं है, ठीक है। दिल्ली कोटा में कोई एडमिशन नहीं है। All India quota गवर्नमेंट में एडमिशन होगा इसमें और nine six one zero eight rank तक हुआ है। तमिलनाडु में ओबीसी कैटेगरी में one one nine six two nine, EWS category में one four seven three nine five, SC category में two one nine four two one, ST category में one nine zero four eight zero, open PWD वगैरह इनमें फिर कहीं पर कोई एडमिशन नहीं है। All India quota government aided में देखते हैं कोई सीट है या नहीं है, तो कोई और सीट किसी और कोटा में यहाँ पर देखने को नहीं मिलती। So thank you so much for watching, keep supporting us. और Telegram ग्रुप से जुड़ने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स से लिंक आपको मिल जाएगा।